हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे kitchen में। दोस्तों, छोले हम अक्सर बनाते ही रहते हैं और कई तरीके से बनाते हैं, पर आज हम सर्दियों की बहुत ही स्वादिष्ट और स्पेशल palak chole बनाएंगे। बनाना काफ़ी आसान है, टेस्ट इसका बहुत ही लाजवाब है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अगर आप लोगों को रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा और फैमिली फ्रेंड के साथ इसे शेयर ज़रूर करिएगा। तो इसको बनाने के लिए मैंने दो कप छोलों को रात भर के लिए भिगो दिया था। ये अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। धोने के बाद हमने इसे कुकर में निकाल लिया है। इसमें हमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, इतना ही पानी डालेंगे जिससे छोले अच्छे से डूब जाएं। और इसमें आधा चम्मच नमक, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, चार लौंग, एक तेज़पत्ता डाल के हमें इसे तीन सीटी आने तक या छोलों के सॉफ्ट हो जाने तक पकाना है। अब हम ग्रेवी तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने सरसों का तेल लिया है। तेल जब गर्म हो गया है तो मैंने इसमें सात से आठ लहसुन मोटे टुकड़ों में काट के लिया है और एक इंच अदरक के टुकड़ों को भी मोटे टुकड़ों में काट के लिया है। इन्हें हमें हल्का सा भून लेना है। अब हम इसमें एक बड़े साइज का प्याज को थोड़ा सा मैंने इसे रफली काटा है, बहुत ज़्यादा बारीक करने की ज़रूरत नहीं है सब्जियों को। इसे हमें भूनना है जब तक कि प्याज सॉफ्ट हो जाए। बहुत ज़्यादा हमें इसको भूनना नहीं है। हल्का सा प्याज सॉफ्ट हो गया है। मैंने इसमें एक बड़े साइज़ का टमाटर को मोटे टुकड़ों में काट के लिया है और सात से आठ हरी मिर्च लिया है। हमने इस सब्जी में लाल मिर्ची पाउडर नहीं डाला है, इसलिए आप हरी मिर्च अपने स्वाद के हिसाब से ले सकते हैं। आधा चम्मच नमक डाल के मैंने टमाटरों के गल जाने तक इसे पका लिया है। अब हम इसमें डालेंगे पालक। तो ये 250 ग्राम पालक है जिनको मैंने अच्छे से पहले ही धो लिया है। और पालक को आपको काटने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको ऐसे भी डाल सकते हैं, हाथों से थोड़ा सा इस तरीके से क्रश करके हम डाल सकते हैं पालक को। और इसे हमें पकाना है बिना ढके, इस तरीके से चलाते हुए चार से पाँच मिनट तक हमें इसे पका लेना है जब तक कि पालक सॉफ्ट ना हो जाए। पालक को हमें ढक के नहीं पकाना है। और ये देखिए चार मिनट तक मैंने पकाया है, पालक अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब लगभग ये रेडी हो गया है। गैस बंद करने से पहले हम इसमें एक मुट्ठी धनिया के पत्ते डालेंगे। तो इसको भी मैंने हाथों से ऐसे क्रश करके लिया है। एक बार चलाने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हमें निकाल लेना है ठंडा होने के लिए। जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाए तो बिना पानी डाले हमें इसकी प्यूरी बनाना है। अब एक बार छोले चेक करते हैं। छोले अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। बस इसी तरीके का छोले चाहिए हमें, बहुत ज़्यादा इन्हें पकाना या गलाना नहीं है। अब वापस से मैंने कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल में एक चम्मच जीरा, थोड़ा सा हींग, एक तेज़पत्ता, दो लाल मिर्च और एक बड़ी इलायची, एक इंच दालचीनी और दो हरी इलायची लिया है। इसको एक बार चला के हल्का सा हमें भून लेना है। इस रेसिपी में बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल ना करें। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने पालक की जो मसाला रेडी करके रखा था, इसे मैंने एकदम बारीक पीस लिया था। इसे हमें भूनना है, पर इसी के साथ हम इसमें कुछ मसाले भी डालेंगे। बहुत ही कम मसाले इसमें पड़ते हैं। तो हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डाले हैं और एक चम्मच धनिया का पाउडर है और डेढ़ चम्मच मैंने इसमें ये छोले मसाले हैं। अगर आप छोले मसाले नहीं डालना चाहते हैं तो धनिया के पाउडर का जो मात्रा है उसको थोड़ा बढ़ा सकते हैं और थोड़ा सा इसमें आप गरम मसाला पाउडर डाल सकते हैं। इसको हमें अच्छे से भून लेना है जब तक कि मसालों से अलग से तेल ना अलग होने लगे। और ये मसाले अच्छे से भून गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे छोले। छोलों को मैंने पानी के साथ ही डाल लिया है और अगर आपको ज़रूरत महसूस हो तो इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। तो मैंने आधा कप इसमें और पानी डाला है और क्योंकि हमें इसे अभी 10 मिनट तक पकाना है तो मैंने इसमें पानी मिलाने के बाद अच्छे से इसे चला लिया है और इसे हमें ढक के पकाना है कम से कम 10 मिनट तक, ताकि छोले में पालक का मसाला अच्छे से उसमें फ्लेवर आ जाए। अब हम इसमें डालेंगे नमक, हाफ टी स्पून नमक डाला है और दो चम्मच मैंने इसमें कसूरी मेथी क्रश करके डाला है। तो नमक हमने पहले भी डाला था, तो आप नमक अपने स्वाद के हिसाब से चेक करके डालिएगा। और इस देख, देखिए मैंने इसको 10 मिनट के लिए ढक दिया था और ये पालक छोले की हमारी जो रेसिपी है लगभग रेडी हो गई है। बस लास्ट में हमें इसमें दो चम्मच फ्रेश क्रीम डालना है। ये हमारे पालक छोले के जो फ्लेवर है उसको काफ़ी अच्छा बैलेंस करता है। तो आप दूध पे जो मलाई होती है ना उसको आप फेंट के और दो चम्मच इसमें डाल सकते हैं। अच्छे से एक बार चला लेंगे और वापस से हमें इसे दो मिनट के लिए ढक देना है। तो ये देखिए मसालों मसालों के ऊपर अच्छा सा तेल ऊपर आने लगा है। तो ये पालक छोले एकदम रेडी हो गया है। अब आप इसे ऐसे भी परोस सकते हैं, पर हम इसमें एक छोटा सा तड़का लगाएंगे जिससे इसका फ्लेवर काफ़ी बढ़ जाता है। तो मैंने तड़का पैन में दो चम्मच देसी घी लिया है और इसमें मैंने अदरक के लच्छे और हरी मिर्च डाल के एक बार चला लिया है। अब ये गर्मा गर्म तड़का जाएगा हमारे छोलों के ऊपर और ये हमारा पालक छोले की मज़ेदार रेसिपी रेडी हो गई है। आप इसे चावल के साथ, पूरी पराठे के साथ या भटूरे के साथ भी परोस सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और लाजवाब होता है और बहुत ही हेल्दी होता है और ये बहुत ही जल्दी बन भी जाता है। तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई करिएगा, मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी। अगर मेरी रेसिपी पसंद आती होगी तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो मैंने इस छोले को जीरा राइस के साथ बनाया है। आप भी मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपने ये पालक छोले की रेसिपी किसके साथ बनाई।